पंचायती राज में सबसे बड़ी योजना तो पंचायत सचिवालय, हमारा पंचायत सहायक, दो सौ सात योजनाएं हैं, चाहे वो पेंशन का हो, वृद्धा पेंशन, दिव्यांग पेंशन, विकलांग पेंशन, जो भी पेंशन वहीं फार्म भरे जाएंगे।
जी
मृत्यु प्रमाण पत्र उनको वही मिलेगा, आयुष्मान कार्ड वहीं बनेगा, हाँ उनको आधार कार्ड वहीं बनेगा।
जी
जितनी भी योजनाएं वो जाकर के बाहर घूमते थे, परेशान होते थे, उनकी परेशानी दूर करने के लिए पंचायत सचिवालय में ही सब सुविधा मिलेगी। दूसरी चीज, जो गांधी जी का सपना था, वो सपने को साकार करने के लिए राजनीतिक आज़ादी तो मिली, लेकिन स्वच्छता और विकास जो उनके दो सपने अधूरे हैं, उस काम को बड़े पैमाने पर देश में अगर कोई कर रहा है तो माननीय narendra modi जी। अभी आपने देखा कि पंद्रह दिन की स्कीम चल रही है, पूरे प्रदेश में ये अभियान चल रहा है कि आ, साफ सफाई को लेकर के, उसमें भी हम लोगों के अधिकारियों की तरफ से, हम लोगों की तरफ से जैसे आर आर सी सेंटर बना करके पूरे गांव के कचड़े को वहां ले आना, फिर उस कचड़े को छटाई करना, उससे खाद भी तैयार करना, जो ई रिक्शा के माध्यम से डोर टू डोर जा करके उनके कचड़े को जो घर में है उसको लेकर लेकर के इकट्ठा करना, ये काम हो रहा है। तीसरी चीज़, एक नई योजना हम लोग लेके आ रहे हैं, जीरो पॉवर्टी। एक योजना है जिसमें गांव में दस से पच्चीस ऐसे परिवार का चयन होगा जो आज़ादी के बाद से लेके अब तक योजनाओं का लाभ नहीं पाए हैं। उनको एक साथ सभी योजनाओं का लाभ देकर उनको गरीबी रेखा से ऊपर उठाने का प्रयास होगा।
सर, राजनीति की अगर बात करें तो samajwadi party के मुखिया पर आपने कहा था कि वो azam khan को वो ही दफन करने का काम कर रहे हैं।
azam khan जी जिस केस में फंसे हैं वो samajwadi party के शासन का मामला है। अगर samajwadi party उनकी हितैषी थी तो उनको फंसाया क्यों? सरकार उनकी थी, सारे अधिकारी उनके थे। अगर कानून के दायरे में काम किया होता तो आज ये नौबत नहीं आती।
जी, उपचुनाव को लेकर आपको क्या लगता है, जितना आत्मविश्वास बहुत बढ़ा हुआ है विपक्ष के अंदर?
देखिए, विपक्ष भी कहता है, अब वो चाहे जो बोले, विपक्ष भी कहता है कि उपचुनाव सत्ता पक्ष का होता है। जनता भी जानती है कि अगर हम विरोध में चुनाव जितवा देंगे तो हम ढाई साल वो विधायक यही चिल्लाएगा कि हमारी सरकार नहीं है तो हम कहाँ विकास करें। तो जनता भी जानती है, इस नाते जनता भी सत्ता के साथ रहना चाहती है। और विपक्ष भी जानता है कि हमको जीतना नहीं है, सत्ता का चुनाव होता है, सत्ता चुनाव ज़्यादा से ज़्यादा जीतती है। तो ये लोग जान रहे हैं, लेकिन अब राजनीति का है मामला, तो अब वो कैसे हार स्वीकार कर लें।
ऐसे कह दें कि नहीं हम लोग नहीं जीतेंगे, तो जनता मालिक है। जनता के बीच में जो विकास की योजनाएं हैं, जो काम हो रहा है, यहाँ भेदभाव नहीं है। आप किसी काम को उठा के देखिएगा, चाहे आयुष्मान कार्ड गरीबों के इलाज के लिए बना, वो सबके लिए एक सौ चालीस करोड़ आबादी के लिए बना हुआ है। राशन बट रहा है, एक सौ चालीस करोड़ में जो पात्र है उनको राशन मिल रहा है। जो भी योजनाएं बन रही हैं, चाहे वो विकास की हो, चाहे मेडिकल कॉलेज हो, चाहे डिग्री कॉलेज हो, चाहे जो यूनिवर्सिटी बन रही हो, जो भी का व्यवस्था है वो सबके लिए बन रही है। जो नारा है सबका साथ सबका विकास, उस काम को सरकार कर रही है। धरातल पे लोगों को इस बात का यकीन हो रहा है। कुछ पार्टियां हैं वो चाहती हैं कि प्रदेश में दंगे हो, दंगे होगा तो वोट उनका एक फिक्स होगा तो वो उसे लड़ाई लड़ेंगे। यहाँ है कि दंगा नहीं होने देंगे।
लेकिन गठबंधन के दोनों नेताओं के सुर बदले हुए हैं आरक्षण को लेकर।
देखिए, rahul gandhi जी गए अमेरिका, उन्होंने बोला कि मौका मिलेगा तो आरक्षण खत्म कर देंगे, और अखिलेश जी कह रहे हैं कि हम संविधान और आरक्षण बचाएंगे। पहले दोनों लोग निपट लें कि एक रहेंगे कि अनेक रहेंगे, भाषा अलग अलग होगी। एक ही मंच पर एक खत्म करने की बात करेगा, एक बचाने की बात करेगा। तो देखिए, झूठ या काठ की हाड़ी कई बार चढ़ेगी। झूठ बोल करके आप संविधान खतरे में है, आरक्षण खत्म हो रहा है। आरक्षण खत्म करना खिलवाड़ बात है, संविधान खत्म करना किसी के बस का है का? बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर जी ने जो व्यवस्था दी है उसी व्यवस्था पर पूरा देश चल रहा है।